Namaskar Doston, दिल्ली के मुख्यमंत्री Arvind Kejriwal की गिरफ्तारी हो चुकी है, लेकिन इस गिरफ्तारी की स्क्रिप्ट आज से 10 महीने पहले ही लिखी जा चुकी है। इस बात का खुलासा जम्मू कश्मीर के पूर्व गवर्नर Satya Pal Malik पहले ही कर चुके हैं। दोस्तों, Satya Pal Malik अपनी ही पार्टी यानी कि भारतीय जनता पार्टी के कई कारनामों के अब तक खुलासे करते आए हैं, लेकिन इसी बीच Arvind Kejriwal की गिरफ्तारी के बाद उनका एक वीडियो वायरल हो रहा है जिसमें उन्होंने दावा किया था कि लोकसभा चुनाव से ठीक पहले 100% Arvind Kejriwal को गिरफ्तार कर लिया जाएगा। पहले आप उनकी बात सुनिए।
दिल्ली में तो उनको मुझे लगता है बंद करेंगे इलेक्शन से पहले, हंड्रेड परसेंट।
दोस्तों, उन्होंने बीते साल ही बीबीसी को एक इंटरव्यू दिया था जिसमें उन्होंने कहा था कि Arvind Kejriwal को लोकसभा चुनाव से पहले अरेस्ट किया जा सकता है। अब उनकी बात सही साबित हो गई है। ऐसे में उनका बयान सोशल मीडिया पर काफी वायरल हो रहा है। इसे लेकर Satya Pal Malik ने एक्स पर लिखा है, मैंने आज से लगभग 10 महीने पहले एक इंटरव्यू में बता दिया था कि ये मोदी सरकार Arvind Kejriwal को चुनाव से पहले गिरफ्तार करेगी। गद्दी पर बैठा तानाशाह डरपोक आदमी है जो देश की सरकारी एजेंसियों का गलत इस्तेमाल कर रहा है। आज दिल्ली के मुख्यमंत्री Arvind Kejriwal की गिरफ्तारी करके मोदी सरकार ने अपने ताबूत में आखिरी कील ठोक ली। दोस्तों, जनता इनकी बात पर क्या कुछ कह रही है, आपको उस पर भी नजर डालनी चाहिए। डॉक्टर आदर्श का कहना है कि विनाश काले विपरीत बुद्धि है उनकी, भरने दीजिए घड़ा, भाजपा के पैरों तले जमीन खिसक जाएगी और पता भी नहीं चलेगा। भारत माता की जय। पंकज लिख रहे हैं कि केजरीवाल को गिरफ्तार करके तानाशाह की हसरत पूरी हुई। लक्ष्मण कह रहे हैं कि मोदी को जनता सबक जरूर सिखाएगी। अब अब दोस्तों, जब Satya Pal Malik की बात सही साबित हुई है, ऐसे में सवाल तो जरूर उठ रहा है कि क्या भारतीय जनता पार्टी की सरकार चुनाव से पहले इतना घबराई हुई है कि एक एक करके विपक्ष को पूरी तरीके से अपने रास्ते से हटाना चाहती है? क्या ऐसे 400 पार करने का इरादा बनाया जा रहा है? आपको क्या लगता है? अपनी राय में कमेंट सेक्शन में लिखकर जरूर बताइएगा। ये खबर आप ulta chasma uc पर देख रहे हैं। मेरा नाम है farheen Ansari। आप रहें स्वस्थ मस्त, बस यही है दुआ हमारी। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए अलविदा।